नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थ चैनल Hindi Medical में। आज फिर एक हेल्पफुल वीडियो के साथ मैं सोनू ठाकुर उपस्थित हूँ। दोस्तों, जैसे ही मानसून का मौसम चालू होता है, हमारे शरीर में कई तरह की बीमारियां, संक्रमण, एलर्जी प्रॉब्लम्स बढ़ जाते हैं। इन्हीं में से एक है आँखों का इन्फेक्शन, जिसे हम Eye Flu कहते हैं। और आज के समय में देश के सभी राज्यों में सबसे ज़्यादा Eye Flu का कहर देखने को मिल रहा है। आप किसी भी हॉस्पिटल या ओपीडी में जाते हैं, सबसे ज़्यादा मरीज Eye Flu के ही आ रहे हैं। Eye Flu को मेडिकली भाषा में पिंक इन्फेक्शन या कंजक्टिवाइटिस कहा जाता है और ये हमारे आँखों की एक आम समस्या है, यानी एक प्रकार से आम संक्रमण है। और ये नॉर्मल हमारे जीवन में कभी ना कभी होता ही है। पूरे जीवन काल में कभी ना कभी आपके आंखों में ये समस्या होती है और अधिकतर लोग इसे आँख आने की समस्या कहते हैं। लेकिन आज के समय ये समस्या इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि लोगों का ध्यान इस पर काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। हर जगह आप देख रहे हैं Eye Flu के ही मरीज आ रहे हैं। Eye Flu संक्रमण हमेशा बरसात के मौसम के बाद से आता है और इस साल जुलाई के महीने में ही बरसात काफ़ी ज़्यादा पड़ गया है, तो इसीलिए ये संक्रमण पहले आ गया। हर साल ये अगस्त के महीने में देखने को मिलता था, लेकिन इस साल थोड़ा पहले आ गया क्योंकि बरसात पहले पड़ा है। लेकिन लोग इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए, क्योंकि हर साल की अपेक्षा इस साल ये संक्रमण काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है, जिससे लोग परेशान हो गए। उन्हें लग रहा है कि फिर कोई वायरस तो नहीं चला, क्योंकि कोरोना वायरस के समय में ऐसे ही लोग परेशान हो गए थे कि काफ़ी लोगों में ये फैल रहा था। वैसे Eye Flu सभी लोगों में फैला है तो लोग इससे परेशान हो गए हैं। काफ़ी लोग वीडियो के नीचे कमेंट कर रहे थे कि Eye Flu के बारे में बताएं, तो आज हम इस वीडियो में Eye Flu के बारे में पांच बातें जानेंगे। सबसे पहला कि Eye Flu के क्या लक्षण हैं, Eye Flu कैसे फैलता है और इससे कैसे बचाव किया जाए, और Eye Flu कितने दिन में ठीक हो जाता है, और कौन सी दवा इसमें सबसे बेस्ट काम कर रही है कि जल्दी से जल्द हम ठीक हो जाए। तो इन्हीं पांच चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले बात करें दोस्तों Eye Flu के क्या लक्षण है, तो सबसे कॉमन जो लक्षण होता है वो उसमें आपकी आंखें लाल हो जाती है, आपके आंखों में चुभन होता है, आपके आंखों के नीचे चिपचिपा तरल पदार्थ निकलता है जिसे हम कीचड़ कहते हैं, आंखों में खुजली होती है, आंखों में चुभन और सूजन आ जाता है, आपके आंखों से पानी आने लगता है, और उसमें से सबसे कॉमन है आपकी आंखों का लाल होना। अगर आपकी आंखें लाल हो जाती हैं, जलन टाइप का रहता है, तो समझिए आपके Eye Flu का इन्फेक्शन हो गया है। तो ये कॉमन जो लक्षण है Eye Flu में दिख रहे हैं और सबसे ज़्यादा यही समस्या देखने को मिल रही है। जिसकी आंखें लाल हो रही है वो समझ जा रहा है कि हमें Eye Flu हुआ है। अब बात करें दोस्तों Eye Flu कैसे फैलता है, तो Eye Flu एक संक्रामक बीमारी है जो संक्रमित व्यक्ति से एक दूसरे में फैलता है। जैसे अगर कोई व्यक्ति संक्रमित है, इसके एक आंख में Eye Flu हुआ है तो दूसरे आंख में भी Eye Flu होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। या संक्रमित व्यक्ति छींकता है, खांसता है तो उससे भी एक से दूसरे में पहुंचने के चांस रहते हैं। या संक्रमित व्यक्ति अगर अपने आंखों को बार बार छूता है, आंखों से जो पानी आता है उससे छूता है, उसके बाद आपको छूता है तो आप में भी होने के चांस ज़्यादा होते हैं।
संक्रमित व्यक्ति की आंखों में डायरेक्ट कांटेक्ट करने से भी आप में Eye Flu के चांस हो जाते हैं, या उसके जो कॉन्टैक्ट लेंस होते हैं उन्हें छूने से भी Eye Flu होने लगता है। जो संक्रमित व्यक्ति होता है उसके सामान जैसे तौलिया, साबुन, तेल, अगर उसका आप इस्तेमाल करते हैं तो आप में भी Eye Flu होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। ऐसे देखा जाता है कि एक घर में किसी को Eye Flu होता है तो उस घर के सभी लोगों को Eye Flu होने लगता है, क्योंकि ये एक संक्रामक बीमारी एक से दूसरे में फैलती है। इसीलिए जब भी आपको Eye Flu हो तो आप अपने लोगों से भी कम से कम संपर्क करें और घर से बाहर ना निकले, इससे Eye Flu नहीं फैलेगा। अब बात करें दोस्तों Eye Flu से कैसे बचाव करें, तो सबसे ज़्यादा जो Eye Flu में समस्या देखने को मिलती है, जो आपके आंखों में जलन होता है, खुजली होता है, जिसे हम बार बार छूते हैं, तो आपको अपने आंखों को बार बार नहीं छूना है, उससे रगड़ना नहीं है, क्योंकि आप जितनी बार अपने आंखों को छुएंगे उतनी बार आपके हाथों में संक्रमित होगा, जिससे फैलने के चांस ज़्यादा रहेंगे। कभी भी अपने हाथों से आँखों को ना छुए और अपने हाथ को हमेशा सैनिटाइज करते रहें, साबुन से धोते रहें, हमेशा वॉश करते हैं, यानी जब भी खाना जाए तो वॉश करें, यानी कुछ भी काम करने से पहले अपने हाथों को धोते रहें। अगर आपको बाहर निकलना है तो आप चश्मा लगा के ही निकले, ऐसा ना निकले, तो ऐसे निकलेंगे तो कितने लोगों में फैलने के चांस रहेंगे। तो हमेशा बाहर निकलने से पहले चश्मा लगा ले। और पानी में अगर आप नहाते हैं, जैसे स्विमिंग पूल में नहाते हैं, तो आपको नहीं नहाना है, क्योंकि नहाने से ये फैलता है। और जब भी नहाना भी अगर हो तो आप चश्मा लगा कर ही नहाए, नहीं तो नहीं नहाए। जो अगर आप कंटेक्ट लेंस का इस्तेमाल करते हैं, कोई लेंस वेंस लगाते हैं तो उसका इस्तेमाल ना करें, कुछ दिन के लिए उसका इस्तेमाल करना बंद करें, नहीं तो कंटेक्ट लेंस से भी ये फैलता है। और दूसरी बात यह है कि अगर आपको सर्दी की प्रॉब्लम हो रही है, छींक आ रही है, खांसी आ रहा है, तो इन सबसे बचाव करें, तुरंत दवा का इस्तेमाल करें कि ये फैले ना। और सबसे बड़ी बात कि अगर आपको Eye Flu है तो अपने आंखों को कम से कम छुए, पानी निकल रहा है तो उसे भी ना छुए और घर से बाहर कम ही निकले, अपने लोगों से कम संपर्क करें। जो आप सामान यूज करते हैं, तेल, साबुन, तौलिया, जो कपड़े पहनते हैं वो किसी को छूने ना दे, नहीं तो ये फैलता है। तो इन सब चीज़ों से अगर आप बचाव करेंगे तो जल्दी आपका Eye Flu भी ठीक हो जाएगा और आपके घर में भी किसी को नहीं होगा। अब बात करें दोस्तों Eye Flu कितने दिन में ठीक हो जाता है, तो आई एक्सपर्ट से बात करने पर मालूम चला कि Eye Flu नॉर्मल पाँच से छः दिन एक हफ्तों के अंदर ठीक हो जाता है। कभी कभी बैक्टीरिया ज़्यादा होने का कारण ये थोड़ा समय लगता है। अगर आपके एक आंख में हुआ है, दूसरे आंख में भी हो गया तो थोड़ा दो हफ्ते तक समय लग सकता है, या बैक्टीरिया ज़्यादा होने पे भी दो हफ्ते का समय लगता है। नहीं तो नॉर्मल ये पाँच से छः दिन एक हफ्ते के अंदर ठीक हो जाता है। कोई बड़ी समस्या नहीं है, एक आम समस्या आंखों का संक्रमण है। और इसमें नॉर्मल हमें आँख आना पहले कहते थे, लेकिन इस समय लोग Eye Flu का नाम लेकर इसे काफ़ी ज़्यादा फैलाती है और काफ़ी ज़्यादा लोग डर रहे हैं। तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं, ज़्यादा दिनों तक नहीं रहेगा, एक हफ्ते के अंदर आपके आँखों से ठीक हो जाएगा। अब बात करें दोस्तों Eye Flu कैसे ठीक होगा और किस दवा से ये जल्दी ठीक हुआ, तो नॉर्मल डॉक्टर यही सलाह देते हैं कि जब भी आपको Eye Flu हो तो आप प्रतीक्षा करें, एक से दो हफ्ते प्रतीक्षा करिए, अपने आप खुद सही हो जाता है। इसके लिए कोई दवा का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता है। फिर भी अगर आपके आंखों में काफ़ी जलन है, खुजली है, आंखों का लाल काफ़ी ज़्यादा हो गया और आप दवा का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसके लिए एंटीहिस्टामिन दवाएँ आती हैं जो आपके एलर्जी प्रॉब्लम में आती है और जो एंटीबायोटिक आई ड्रॉप होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। एंटीहिस्टामिन में जो दवाएं होती हैं जैसे लिवोसिट्रिजिन, सिट्रिजिन, जो आपके आंखों की खुजली यानी पूरे शरीर की भी खुजली शांत करती हैं। अगर आपके आंखों में काफ़ी ज़्यादा खुजली है तो आप सिट्रिजिन या लिवोसिट्रिजिन कोई भी दवा इस्तेमाल करेंगे, खुजली तुरंत बंद हो जाएगी। और जो आंखों का लाल होता है, आंखों में ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया, उसके लिए कुछ एंटीबायोटिक्स ड्रॉप आते हैं, जो मैं स्क्रीन पर आपको दिखा रहा हूँ, चार पाँच एंटीबायोटिक्स ड्रॉप आते हैं, उनका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके आंखों का जलन वलन से लाल होना ये सब तुरंत सही हो जाता है, यानी तीन चार दिन में ही आराम मिल जाता है। पहले दिन ही आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिल जाता है, तीन चार दिन में ठीक हो जाता है। अगर आप दवाओं का इस्तेमाल करते हैं तो ये ज़्यादा दिन नहीं चलता है, तीन से पाँच दिन के अंदर आपके आँख ठीक हो जाते हैं। और इस समय ये प्रॉब्लम बढ़ी तो इससे लोग परेशान हो रहे हैं, कोई परेशान होने वाली समस्या नहीं है। नॉर्मल डॉक्टर बोलते हैं कि आप कोई दवा ववा भी इस्तेमाल नहीं करेंगे तो एक हफ्ता से दो हफ्ते के अंदर ये अपने आप ठीक हो जाता है, कोई भी आपको दवा इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप दवा का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मैं कोई स्किन पर टॉप दवाएं जो ब्रांड दवाएं आती हैं उनको दे रहा हूँ, और इसमें कोई स्टेरॉइड नहीं मिला, सिर्फ ब्रांड दवाएं हैं जिसमें सिर्फ मोक्सीफ्लॉक्सासिन हुआ है, यानी एंटीबायोटिक दवाएं जो आपके आंखों को इन्फेक्शन को खत्म करती हैं। नॉर्मल कोई भी दवा लेने से पहले डॉक्टर की सलाह लिया जाता है दोस्तों। लेकिन आज के समय जो ग्रामीण एरिया है या लोकल बाजार है वहाँ से डायरेक्ट लोग जा रहे हैं और किसी भी मेडिकल शॉप से आज के समय आप बाजार में जा रहे हैं कोई भी आई ड्रॉप मिल ही नहीं रहा है, क्योंकि इतना ज़्यादा मामला बढ़ गया है कि लोग जाके डायरेक्ट डॉक्टर के पास नहीं जाते, सीधा दुकान से जाके आई ड्रॉप ले ले रहे हैं। तो इसमें कई वो स्टेरॉइड दवाई भी ले लेते हैं। स्टेरॉइड दवाई तो तुरंत काम करती है लेकिन उनके कुछ नुकसान होते हैं, इसलिए मैं स्टेरॉइड दवाओं को आपको नहीं दिखा रहा हूँ, नहीं तो कई स्टेरॉइड दवा आते हैं जो एक से दो दिन में ही ठीक हो जाते हैं। मैं सिर्फ आपको एंटीबायोटिक दवाई दिखा रहा हूँ जिनका रिजल्ट भी बेस्ट आता है और कई डॉक्टर उसे लिख भी रहे हैं। लेकिन नॉर्मल अगर आपको ड्रॉप लेना हो तो एक बार डॉक्टर से सलाह लेके ले सकते हैं। नॉर्मल अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे तो ये सब ड्रॉप देख सकते हैं, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद हो गए। वैसे ये कोई बड़ी समस्या नहीं है, नॉर्मल आंखों का संक्रमण है जो एक हफ्ते से दो हफ्ते के अंदर अपने आप ठीक हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।